कहानी 28 अमीर यहुदी मनुश्य एक दिन एक अमीर यहुदी मनुश्य इशू गै कनने आगे भीगै कनू पुच्चो ए उत्तम गुरू अनंत जीवन पान खातिर मन्य के करनो जुरूरी है इशू बिने के ओ, तू मन्य उत्तम क्यों के वा है केवल एक ही उत्तम है और बो परमेश्वर है पर जे तू अनंत जीवन पाणों चावा है तो परमेश्वर गी वस्था गो पालन कर मन्ने कुण कुण सी आग्या गो पालन करन गी आवशकता है बने पुछो येश्व बिने जवाब दियो हत्या को नी करनी वैविचार को नी करनो चोरी को नी करनी जूट को नी बोलनो आपने पिता और माता गो आदर करनो और आपने प्रोसी सागय आपवगय समान प्रेम करनो पर बी जवान आदमी के ओ, मैं आपने बालकपन मुही आ सारी आग्यावां गो पालन करतो आयो हूँ मन्ने सदा जीवित रेन खातिर अब भी के करनगी आफशकता है ये शुबिंग उपर दृष्टी करी और बी मुँ प्रेम करे ओ ये शुबिंग जवाब दियो, जे तु सिद्ध होनो चावा है, तो जागे आपको सारो कुछ बेच दे और बो धन गरीबा मैं बांट दे, और तन्य सवरक मैं धन मिलेगो, फिर आगे मेरे पिछे हो ले जिको इशु केओ, जद भी जवान आदमी सुनेओ, तो बो बहुत उदास हो गयो, क्योंकि बो बहुत दनी हो, और बने आपगी सारी संपत्ती देनी ना चाईए, बो मुढगे इशु गय करनू जानतो रेओ फिर इशु आपने चेलाने केओ, परमेश्वर गय राज्या में धनी लोगां गो प्रवेश करनो बहुत उखो है, हाँ, एक धनी आदमी गो परमेश्वर गय राज्या में प्रवेश करन गी, तुलना में की उठ गो सुई गय ना कैमू होगे निकल जानो आसान है जिको इशु केओ, जद चेला सुनेओ, तो बेच चकीतो या, बाँ केओ, जे ओ हिसो है, तो परमेश्वर किने बचावागो इशु चेला पर द्रिष्टी करियर केओ, लोगां खातिर स्वैम गो उदार करनो ऐसंभव है, पर परमेश्वर खातिर कुछ भी करनो ऐसंभव को नी पत्रस इशु ने केओ, में चेला आपनो सारो को छोड़ गे तेरे पिछ हो गया हाँ, तो मारो पुर्सकार केओ वेगो ये शु जवाब दियो, हर एक जन जिका मेरे कार्ण घर, बाई, बेहन, पिता, माता, बच्चे या संपत्ती ने छोड़ेो है, बो भी मुसोगुना ज़्यादा प्राप्त करेगो और अनंत जीवन भी पावेगो, पर बहुत सा जिका पेला है बे पिछला होएगा